रेनो क्विट। बहुतो के लिए कुछ इंट्रेस्टिंग तो नहीं पर कॵिट के पीछे की कहानी काफ़ी हैं। सेप्टेμबर 2015 इंडिया का रूबरू हुआ रेनो क्विट से। क्विट के जना थे ज़राठ दीद और बे। क्विट का स्टार्टिंग प्राइस था मात्र धाई लाक रुपे कॉम्पेटिशन था मारूति की अल्टो और युन्डेई सांट्रो फिर भी सिफ दो महिने में 17,000 बुकिंग्स उठा ली और 10% मार्केट शेर पकड़ के मार्केट को क्यो हिला डाला ना क्विट के साथ रेनो ने तीन चीज़े सही की पहला प्राइसिंग लांच के समय एक रेनो क्विट कॉम्पेटिशन से 50,000 रुपे कम एविलेबल थी दूसरा प्रेजन्स रेनो समझ गया था कि इंडिया में SUVs का मार्केट फटेगा तो प्लास्टिक क्लाडिंग लगा के ग्राउंड क्लियर्स बढ़ा के क्विट को SUV का लुग दे दिया तीसरा प्रोडक्शन क्विट बैटी है एंट्री लेवल एवल हैच्बैक सेगमेट में जो की बहुत प्राइस सेंसेटिव है तो प्राइस कम रखने के लिए रेनो ने क्विट के 98% पार्ट्स लोकली बनाये क्विट ने इंडिया को वो दिया जो आल्टो नहीं दे पा रही थी एक पारफुल फीचर लोड़ेड SUV जैसी गाड़ी 25 का मालज और अराम से बजट में हमारी नेक्स टोरी के लिए अपनी गाड़ी को नॉमिनेट करें कमेंट्स में और ऐसे और कॉंटेंट के लिए सब्सक्राइब टुगो मेकानिक